साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम आपके लिए लेकर के आ गए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। जिन लोगों का एग्जाम हो गया है उनको अब थोड़ी घबराहट हो रही है कि सर मेरा Cut off कितना जाएगा, मेरे इतने नंबर है, क्या हम सिलेक्ट हो जाएंगे या फिर हमारे नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर बढ़े बढ़ेंगे, कितने कम होंगे। तो सारा डाउट आज हम क्लियर करने वाले हैं, क्योंकि हमने 8 तारीख से ही एग्जाम का एनालिसिस शुरू किया था और एक एक एग्जैक्ट डेटा हमारे पास में रखा हुआ है। उसके अकॉर्डिंग हम बता रहे हैं आपको कि कौन सी शिफ्ट टफ रही है, कौन सी शिफ्ट कठिन रही है, किसके नंबर कितने बढ़ेंगे और इस बार क्या नंबर कम भी होंगे या फिर नंबर कम नहीं होंगे। सारी जानकारी आपको आपको देंगे। कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपके दिमाग में आ रहे होंगे, तो देखिए पहला प्रश्न आपके दिमाग में आ रहा होगा कि किस शिफ्ट में कितने नंबर बढ़ेंगे, कौन सी शिफ्ट कठिन आई है, कौन सी शिफ्ट सरल आई है। आप अपनी शिफ्ट अपने आप यहाँ पर देख लेंगे। हर एक यानी 8 तारीख से लेकर के 31 जनवरी तक का डेटा आपको यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। चलिए हर डेट की आपको सटीक जानकारी मिलेगी कि पहली शिफ्ट किस तरह की थी, सेकेंड शिफ्ट किस तरह की थी, नॉर्मलाइजेशन में सबसे ज़्यादा फायदा किसे मिलने वाला है, ये सारी जानकारी आपको वीडियो के अंत तक बिल्कुल आपको प्राप्त हो जाएगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, आइए देखते हैं वीडियो। देखिए तो MP police all shift analysis की बात करें तो यहाँ पर आपको तीन चीज़ें बताई जाएंगी, यानी कि एच जहाँ पर लिखा रहेगा तो एच का मतलब है हार्ड यानी कि कठिन, एमओडी जहाँ पर लिखा रहेगा एमओडी का मतलब है मॉडरेट यानी कि थोड़ा सा कठिन, उसके बाद में ई जहाँ लिखा रहेगा तो ई का मतलब है ईजी यानी कि सरल। तो कौन सी शिफ्ट हार्ड आई है, कौन सी मॉडरेट आई है और कौन सी सरल आई है, उसी के अकॉर्डिंग आपके नॉर्मलाइजेशन में अंक भी दिए जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। 8 जनवरी से हम यहाँ पर शुरुआत करने वाले हैं। तो देखिए डेट शिफ्ट 1 और शिफ्ट 2। अगर 8 जनवरी की बात करें तो जो शिफ्ट 1 थी वो शिफ्ट 1 यानी कि पहली 8 जनवरी की पहली शिफ्ट ईजी थी, बिल्कुल सरल थी। सेकंड शिफ्ट की बात करें तो थोड़ा सा मॉडरेट यहाँ पर हो गया था। 9 जनवरी की बात करते हैं तो शिफ्ट 1 जो है वो मॉडरेट रही थी, शिफ्ट 2 जो है वो मॉडरेट से लेकर के हाई यानी कि थोड़ा सा यहाँ पर कठिन भी थी और कुछ ज़्यादा कठिन भी थी, ठीक है। मतलब अच्छे लेवल का एग्जाम आपका 9 जनवरी का सेकंड शिफ्ट का आया है। 10 जनवरी की बात करें तो शिफ्ट 1 मॉडरेट रहा है, शिफ्ट 2 जो है वो हार्ड रहा है, यानी कि कठिन शिफ्ट 2 थी आपकी। 10 जनवरी की शिफ्ट 2 जो है वो कठिन थी। 11 जनवरी की बात करते हैं तो 11 जनवरी की शिफ्ट 1 मॉडरेट रही है, उसके बाद में शिफ्ट 2 जो है वो मॉडरेट से हार्ड रही है, यानी कि थोड़ा सरल और बहुत ज़्यादा कठिन रही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली डेट की ओर चलते हैं। तो 12 जनवरी की बात करते हैं। 12 जनवरी का शिफ्ट 1 मॉडरेट रहा है, शिफ्ट 2 भी मॉडरेट रहा है, यानी कि थोड़ा सा कठिन रहा है। 13 जनवरी की बात करते हैं, 13 जनवरी की शिफ्ट 1 मॉडरेट रहा है, शिफ्ट 2 जो है वो ईजी था, यानी कि 13 जनवरी की शिफ्ट 2 बहुत ही सरल आई थी। उसके बाद में 14 जनवरी को आपका एग्जाम नहीं था क्योंकि उस दिन कोई त्यौहार था। 15 जनवरी की बात करते हैं तो 15 जनवरी का जो शिफ्ट 1 है वो ईजी टू मॉडरेट यानी कि सरल से लेकर के कठिन, थोड़ा सा कठिन था, बाकी सरल एग्जाम था 15 जनवरी शिफ्ट 1। 15 जनवरी का शिफ्ट 2 जो है वो मॉडरेट रहा था।
16 जनवरी की शिफ्ट वन जो है वो ईजी थी और 16 जनवरी की शिफ्ट टू जो है वो मॉडरेट रही थी। इसी के अकॉर्डिंग हम आपको बताएंगे कि आपको कितने नंबर नॉर्मलाइजेशन में मिलने वाले हैं। क्या नंबर इस बार घटेंगे जैसे कि पहले हुआ करता था? तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। क्यों? क्योंकि इस बार एमपीपीबी ने पहले ही अपना नॉर्मलाइजेशन का सूत्र आपको दे दिया है कि किसके अकॉर्डिंग वो नॉर्मलाइजेशन करने वाले हैं। अगर आपकी शिफ्ट बहुत ज़्यादा ईजी है, यानी कि आपकी शिफ्ट में कोई बंदा 90 प्लस नंबर लेकर के आ रहा है, तो ही आपके एक आध दो अंक घट सकते हैं, नहीं तो इस बार अंक घटने के कोई चांस नहीं है। या तो आपके जितने मार्क्स आए हैं उतने स्टेबल रहेंगे या फिर एक दो नंबर बढ़ जाएंगे, घटेंगे नहीं इस बार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली शिफ्ट देखते हैं। तो 17 जनवरी की शिफ्ट वन की बात करें तो shift one easy to moderate, यानी सरल से लेकर के कठिन की ओर। शिफ्ट टू जो है मॉडरेट से लेकर के कठिन की ओर, यानी कि जो शिफ्ट टू है वो थोड़ी कठिन थी और थोड़ा और ज़्यादा भी कठिन थी, यानी कुल मिलाकर के कठिन थी शिफ्ट टू। 18 जनवरी की बात करते हैं, 18 जनवरी की शिफ्ट वन मॉडरेट थी, शिफ्ट टू भी आपकी मॉडरेट थी। 19 जनवरी की बात करें तो shift one easy to moderate थी और शिफ्ट टू जो है वो मॉडरेट थी। 20 जनवरी की शिफ्ट वन मॉडरेट है, शिफ्ट टू भी आपकी मॉडरेट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले डेट की ओर चलते हैं। 21 जनवरी को आपका एग्जाम नहीं हुआ था। 22 जनवरी की बात करें तो शिफ्ट वन जो है वो मॉडरेट रही थी सुबह वाली और शिफ्ट टू जो है वो आपकी हार्ड रही थी। 23 जनवरी की शिफ्ट वन मॉडरेट है, शिफ्ट टू भी आपकी मॉडरेट है। 24 जनवरी की shift one moderate to high है, यानी कि मॉडरेट टू हार्ड है और शिफ्ट टू जो है 24 जनवरी की वो हार्ड रही है। आगे बढ़ते हैं, 25 जनवरी की शिफ्ट वन हार्ड है और 25 जनवरी की शिफ्ट टू जो है वो भी आपकी हार्ड I है। यहाँ पर क्या हुआ है, पैटर्न चेंज होने लगा। जैसे ही पैटर्न चेंज होता है तो पहला जो पेपर होता है, जैसे 25 जनवरी को पैटर्न चेंज हुआ है तो आपका पेपर जो है वो हार्ड हो गया था, ठीक है। 26 जनवरी को आपका एग्जाम नहीं हुआ। 27 जनवरी की शिफ्ट वन जो है मॉडरेट रही थी, शिफ्ट टू जो है वो भी आपकी मॉडरेट ही रही थी। 28 जनवरी की shift one easy to moderate, यानी कि कुछ सरल प्रश्न भी थे, कुछ कठिन प्रश्न भी थे, और शिफ्ट टू भी आपकी ईजी टू मॉडरेट रही है 28 जनवरी की। आगे बढ़ते हैं, 29 जनवरी की शिफ्ट वन जो है वो हार्ड रही थी, 29 जनवरी की शिफ्ट टू भी हार्ड रही थी। क्यों? क्योंकि 29 जनवरी से आपका पैटर्न चेंज हो गया है। एस I C I के क्वेश्चन एकदम खत्म कर दिए गए हैं, ट्रेन के क्वेश्चन भी नहीं आए हैं और यहाँ पर आपके रीजनिंग में कैलेंडर को ऐड कर दिया गया है, कुछ आपके घन घनाभ गोले आयतन वाले प्रश्न भी ऐड कर दिए गए हैं। तो 29 जनवरी को शिफ्ट थोड़ा सा हार्ड हो गई थी। 30 जनवरी की बात करते हैं, शिफ्ट वन मॉडरेट है, शिफ्ट टू भी मॉडरेट है और 31 जनवरी की फर्स्ट शिफ्ट आपकी मॉडरेट आई है। तो ये आज तक का यानी 31 जनवरी जनवरी तक का आपका डेटा आपके सामने है। सर अब इससे क्या मतलब हुआ, ईजी टू मॉडरेट हार्ड, इसका क्या मतलब है? तो आइए आपको बताते हैं कि जिनकी शिफ्ट ईजी रही है उनको कितने नंबर मिलेंगे, जिनकी मॉडरेट रही है उनको कितने नंबर मिलेंगे और जिनकी हार्ड रही है उनके कित-, उनको कितने नंबर मिलने वाले हैं। चलिए देखिए, तो यहाँ पर अगर हम नॉर्मलाइज मार्क की बात करते हैं तो इजी जिनकी शिफ्ट रही है उनको दो से तीन नंबर का फ़ायदा होगा, यानी कि जिनकी शिफ्ट इजी है उनको दो सौ दो से तीन नंबर ऐड कर सकते हैं वे अपने स्कोर में। मॉडरेट वाले जो हैं उनको तीन से पाँच नंबर का फ़ायदा होगा, तीन से पाँच नंबर वे अपने स्कोर में ऐड कर सकते हैं। और जिनकी हार्ड शिफ्ट रही है उनके छः से आठ नंबर बढ़ सकते हैं। देखिए इस बार ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि दस दस या बारह बारह नंबर का फ़र्क आ जाए, जैसा कि पहले पटवारी में हुआ करता था कि अड़सठ नंबर वाला बयासी पे पहुँच गया और उसका सिलेक्शन हो गया और पिचासी वाला लौट करके सत्तर पे आ गया और उसका सिलेक्शन नहीं हुआ। ऐसा इस बार कुछ भी नहीं होने वाला है, सिर्फ छः से आठ तक ही आपके अंक बढ़ेंगे, जैसा फॉर्मूला एम पी पी ई बी ने पहले ही बता दिया है। ठीक है, तो अब आप यहाँ पर अपना जो है कैलकुलेट कर सकते हैं मार्क्स। जैसे कि अगर आप उनतीस जनवरी की बात करते हैं, उनतीस जनवरी की शिफ्ट वन हार्ड है तो यहाँ पर आपको छः से आठ नंबर ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर भी आप छः से आठ नंबर ऐड कर सकते हैं। ठीक है, मॉडरेट वाले अपना जो हार्ड वाले हैं वो छः से आठ नंबर ऐड कर सकते हैं, मॉडरेट वाले तीन से पाँच नंबर आप अपने स्कोर में ऐड कर सकते हैं। ठीक है, और जिनकी शिफ्ट जो है वो एकदम ईजी रही है, अगर ईजी शिफ्ट वालों की हम बात करते हैं, देखिए ईजी शिफ्ट कहाँ पर रही है, चलिए ईजी वाले देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये जो आपके इजी टू मॉडरेट वाले हैं, यानी कि इजी टू मॉडरेट वाले, वे अपने स्कोर में दो से पाँच नंबर तक ऐड कर सकते हैं। ठीक है, और अगर आपकी शिफ्ट बहुत ही ज़्यादा इजी है, यानी कि जैसा हमने शुरू में बताया था 90 प्लस स्कोर अगर कोई कर रहा है तो आपके एक से दो नंबर कम भी हो सकते हैं, लेकिन दो या तीन नंबर से ज़्यादा कम नहीं होंगे, बढ़ने के ज़्यादा चांसेस हैं, कम होने के चांस नहीं है। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए, और आगे जो वैकेंसी आने वाली है जैसे कि M P S I, M P पटवारी, उनके बारे में जो भी न्यूज़ निकल के आती है वो न्यूज़ अगर आप जानना चाहते हैं लगातार बने रहिए हमारे साथ में, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कट ऑफ से संबंधित, रिजल्ट से संबंधित, MP police, M P S I और एमपी पटवारी जो भी वैकेंसी आने वाली है उनकी न्यूज़ सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। लगातार आपके पास में वीडियो आती रहेगी। और इससे पहले हमने कट ऑफ की वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दी है, तो आप ये अपने स्कोर में ये नंबर ऐड करके उस कट ऑफ वाली वीडियो को जा करके देख लीजिए और अपना जो है अंदाज़ा लगा लीजिए कि आप सिलेक्ट हैं या फिर नहीं सिलेक्ट हैं। ठीक है, चलिए जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।